जय श्री राम भक्तों, सिर्फ छः मिनट sohang mantra के जप से क्या चमत्कार होंगे आज हम ये आपको बताएंगे। और जैसे ही आप ये वीडियो देखें, देखते ही वीडियो ख़त्म होने के बाद आप ऐसा छः मिनट ज़रूर करके देखना, तो आपको अद्भुत चमत्कार देखने को मिलेगा केवल छः मिनट में ही। जो भी चैनल पर पहली बार आए हैं और वो नहीं जानते कि sohang mantra है क्या, कल ही हमने एक वीडियो अपलोड की थी कि sohang mantra से क्या चमत्कार होते हैं, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, उस वीडियो को आप ज़रूर देखना। फिर भी हम थोड़ा सा शॉर्ट में बता देते हैं कि सोहंग शब्द परमात्मा भेद भरम नहीं लेस, और जाकी महिमा नित भजे वेद शारदा शेष। सोहंग शब्द ही परमात्मा है, इसी की इसकी महिमा शेष महेश तक बजते हैं, इसी को जपते हैं। तो भक्तों, सोहंग शब्द बहुत ही शक्तिशाली है, इसको गुप्त और सार नाम आदि नाम इसीलिए कहा गया है क्योंकि ये गुप्त है। बाकी को के जितने भी नाम हैं इस संसार में, वो नाम कोई भी गुप्त नहीं बताए गए हैं, इसको गुप्त बताया गया है क्योंकि ये गुप्त है और इसको कोई किस्मत वाला ही जान पाता है। गुरु के द्वारा ये मंत्र जब दिया जाता है सोहंग, वो पात्र को दिया जाता है, बिना पात्र के तो गुरु भी इसको गुरु मंत्र के रूप में नहीं देते हैं। हम आपको इसलिए बता रहे हैं ताकि आप लाभ उठा सकें इससे। तो छः मिनट ही हमने क्यों बोला ये भी जान लो। तुलसीदास जी ने कहा है कि एक घड़ी आधी घड़ी आधी ते पुनि आद, तुलसी चर्चा नाम की कटे कोटि अपराध। और नाम क्या है? सोहंग शब्द जो है, नाम है परमात्मा का, परमात्मा ही है ये। तो इसकी अगर आप चर्चा करते हो छः मिनट, छः मिनट मतलब एक घड़ी में होती है चौबीस मिनट और चौबीस का आधा बारह और बारह का भी आधा छः मिनट, यानी कि छः मिनट आप नाम जप करते हो, sohang mantra का जप करते हो, तो आपके कोटि अपराध कितने होते हैं जिनकी कोई गिनती नहीं होती, वो अपराध भी कट जाते हैं। और जब अपराध कट जाते हैं तो आप दिव्य हो जाते हो, दिव्य होते ही परमात्मा की प्राप्ति आपको हो जाती है और जो आप चाहते हैं वो आपको मिल जाता है। तो भक्तों, करना कैसे है वो बहुत ही समझने की बात है। वैसे तो आप बिल्कुल धीरे धीरे भी करेंगे तब भी इसका लाभ होगा, लेकिन धीरे करने के अलग लाभ हैं और तेज़ी से करने के अलग लाभ हैं। सोहंग शब्द क्या है, देखो, जो हम श्वास लेते हैं इक्कीस हज़ार छः सौ श्वास हम प्रतिदिन लेते हैं, हर जीव लेता है।
वो श्वासें हो तो अपने आप रही है, लेकिन वो जब तक मानी नहीं जाती जब तक हम उन श्वासों का ध्यान नहीं करते, जाप नहीं करते। श्वास जब भीतर से बाहर आता है तब हंग वर्ण बोला जाता है और जब श्वास भीतर को जाता है तो सह वर्ण बोला जाता है। यह दोनों वर्ण समूह इक्कीस हजार छः सौ दिन रात में बोले जाते हैं। इन दोनों वर्णों का निदान वेद शास्त्रों में इस तरह किया गया है कि हंग का मतलब होता है शिव यानी कि आनंद, और सह का मतलब शक्ति या फिर सो बोल सकते हो। इसी से इसको अजपा नाम की गायत्री भी कहते हैं और सभी जीव इसे हर पल हर समय जपते हैं। और यही हंस नाम का प्राणी हमारे अंदर विराजमान है और ये हंस ही उल्टा होके हंसो हंसो सोहंग सोहंग बन जाता है। फिर ये तो आपको क्या करना है, हर श्वास के साथ सो और हंग की प्राकृतिक रूप से ध्वनि आती है, प्राकृतिक। और ये मंत्र हमें स्वयं भगवान ने दिया है, इसीलिए इतना शक्तिशाली ये मंत्र है। क्योंकि जब हम पैदा होते हैं तो श्वास हमें पैदा होते ही मिलता है और हमारे श्वासों में सो और हंग की आवाज़ प्राकृतिक रूप से आती है, इसीलिए ये परम परम शक्तिशाली और गुप्त मंत्र है। तो आपको क्या करना है, ऐसे सांस लेनी है, देखो, और मन में ऊपर श्वास जब जाए सो बोलना है और नीचे जब श्वास आए हंग बोलना है। तो ऐसे सांस लेनी तेजी से, देखो लगातार छः मिनट तक, और मन में सो और हंग सो और हंग बोलते रहना है। श्वास की गति धीमी नहीं होनी चाहिए, कंटिन्यू छः मिनट अलार्म लगा के आप छः मिनट तक कर सकते हैं। हम आपको अपना अनुभव ये बता रहे हैं, हम प्रतिदिन ये अभ्यास दिन में कई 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 बार करते हैं। तो इसके करने से वो लाभ होते हैं जिसका जिन लाभों को ये वाणी बता नहीं सकती, क्योंकि वो अनुभव के हैं। सबसे पहली बात, जब छः मिनट आपको हो जाए तो आपकी जब प्राण शक्ति को रोक लेना, रोक के और मतलब श्वास लेनी नहीं है, प्राण शक्ति को अंदर रोक लेना, तो आपकी कम से कम एक मिनट श्वास रुक जाएगी, कम से कम किसी की दो मिनट भी रुक सकती है, एक मिनट तो बहुतों की रुक जाएगी। तो जितनी देर श्वास रुकी हुई होगी, यानी कि प्राण शक्ति, प्राण शक्ति से ऊपर कुछ नहीं है, बहुत ही पावरफुल है प्राण शक्ति। तो प्राण शक्ति जो अंदर प्रभावित होगी आपकी, आपके पूरे शरीर में एक ऐसी लहर दौड़ेगी कि जब आप अनुभव करेंगे तो आपको खुद ही पता चलेगा, आपके एक एक अंग में, एक एक नसों में, एक एक रोम छिद्र से होती हुई वो प्राण शक्ति जाएगी, तो आपकी सारे शरीर की नसों नाड़ियों को वो खोल देगी, शोधन कर देगी हर चीज़ का अंदर से, कोई भी अगर रुकावट हो उसको खोल देगी।
उसके अलावा आपके अंदर एक एनर्जी आएगी, आपके अंदर स्फूर्ति आएगी, आपके अंदर सकारात्मकता आएगी, आपकी थकावट दूर हो जाएगी और आपके शरीर में कोई कहीं भी दर्द है, वो अगर तुरंत दर्द हुआ है तो वो तुरंत ही एक बार के करने से आपको आराम हो जाएगा उसमें। और किसी को बहुत बड़ी बीमारी है तो इसको प्रतिदिन करें तो ये सारी बीमारियों को दूर करता है। और आपके अंदर जो सारी शक्तियाँ आपके अंदर ही है सब कुछ, तो उनको ये जगाएगा, जागृत करेगा, सारे चक्रों को जागृत करेगा। तो आप ये अभ्यास प्रतिदिन करें, कम से कम छः मिनट, और हम तो इसको लगातार बारह मिनट, चौबीस चौबीस मिनट भी, यानी कि एक घड़ी भी करते हैं और दिन में हम कई कई बार करते हैं। और आप इससे, आपकी इससे आध्यात्मिक उन्नति बड़ी तेज़ी के साथ होगी। आपके अंदर से वो बातें आने लगेंगी जो कभी आपने सोची भी नहीं थी। तो आप ये छः मिनट sohang mantra का जप अभी करके देखें और अपना अनुभव कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करना। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम भक्तों।